Hello everyone, I am C Raunak Ramraika, welcome you all to the channel Mind Your Finance. तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। आज का ये वीडियो थोड़ा अलग होने वाला है क्योंकि कोरोना के बाद से अभी तक मार्केट अपवर्ड ट्रेंड में था, तो आप किसी भी फंड में इन्वेस्ट कर रहे थे आपको एक अच्छा रिटर्न मिल रहा था, बट अब मार्केट वोलेटाइल हो चुका है, तो आपको भी सोच समझ के इन्वेस्ट करना पड़ेगा ताकि आपको अच्छा रिटर्न मिल सके। तो ये वीडियो इस तरह से अलग होने वाला है कि आज हम आपके Risk appetite, मतलब आपके रिस्क लेने की क्षमता जो अलग-अलग लोगों में अलग-अलग होती है, और Time Horizon, कोई शॉर्ट टर्म के लिए इन्वेस्ट करना चाहता है, कोई मीडियम टर्म के लिए या कोई लॉन्ग टर्म के लिए, तो आपके Risk appetite और आपके Time Horizon को देखते हुए आपको किस Mutual Fund में इन्वेस्ट करना चाहिए, किस कैटेगरी में इन्वेस्ट करना चाहिए, कब करना चाहिए और कितना करना चाहिए। सो, पहला है Risk appetite, रिस्क लेने की क्षमता। तो ये कुछ लोगों में ज़्यादा होता है, जाके ज़्यादा रिस्क ले सकते हैं, और कुछ लोग ऐसे होते हैं जो कहते हैं कि हम कम रिस्क ले सकते हैं। अब ये ज़्यादा रिस्क और कम रिस्क, कुछ लोग यही डिसाइड नहीं कर पाते कि हम ज़्यादा रिस्क ले सकते हैं या कम रिस्क ले सकते हैं। अगर आप भी ये डिसाइड नहीं कर पा रहे कि आप ज़्यादा रिस्क ले सकते हैं या कम रिस्क, तो आप इन बातों को देख सकते हैं जिससे आप डिसाइड कर पाएंगे। पहला, ज़्यादा रिस्क कौन ले सकता है? पहला जो यंग है, अगर आप यंग हैं तो आप में रिस्क टेकिंग कैपेसिटी ज़्यादा होगी। सेकंड, अगर आपके पास सफिशिएंट फाइनेंशियल बैकअप है, मतलब आपके पास इन्वेस्ट करने के बाद भी आपका बैकअप जो फाइनेंशियल बैकअप है प्रॉपर है, तो इसका मतलब कि आप उस पैसे पे रिस्क ले सकते हैं। कौन कम रिस्क ले सकता है या कम रिस्क लेना चाहिए, जो थोड़ा ओल्ड एज हो गया हो या जो रिटायरमेंट के कगार पे हो, तो उन वो कम रिस्क लेना चाहिए उन्हें। दूसरा, जिनके पास फाइनेंशियल बैकअप उतना नहीं हो, आप जो इन्वेस्ट कर रहे हैं, आप अपना मंथली इनकम को इन्वेस्ट कर रहे हैं या अपना जमा पूंजी को इन्वेस्ट कर रहे हैं, तो अगर आपके पास कोई सफिशिएंट फाइनेंशियल बैकअप नहीं है तो आपको कम रिस्क लेना चाहिए या कम रिस्क आप ले सकते हैं। सेकेंड, Time Horizon, मतलब आप कितनी अवधि के लिए इन्वेस्ट करना चाहते हैं। मतलब अगर आप तीन साल से कम के लिए इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो हम उसे शॉर्ट टर्म पीरियड बोलेंगे, तीन साल से पाँच साल के लिए करना चाहते हैं तो उसे हम मीडियम टर्म बोलेंगे, और अगर आप पाँच से सात साल के लिए इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो उसे हम मीडियम टू लॉन्ग टर्म बोलेंगे, और सात साल से आप ज़्यादा के लिए इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो उसे हम लॉन्ग टर्म बोलेंगे। तीसरा है अवेलेबिलिटी ऑफ मनी। जो आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं, क्या आप उसे एक साथ इन्वेस्ट करना चाहते हैं, क्या आपके पास एक साथ पैसे कुछ आए और आप उसे इन्वेस्ट करना चाहते हैं, तो इन्वेस्टमेंट की स्ट्रेटेजी अलग होगी। अगर आपकी मंथली इनकम है तो इन्वेस्टमेंट की स्ट्रेटेजी अलग होगी। तो हम इन तीन बातों को, पहला Risk appetite, रिस्क लेने की क्षमता, दूसरा Time Horizon, मतलब आप कितने पीरियड के लिए इन्वेस्ट करना चाहते हैं, तीसरा अवेलेबिलिटी ऑफ मनी, कि आपके पास जो पैसे हैं वो एक साथ आए हैं कि आप उसे मंथली आपके पास पैसे आ रहे हैं। तो इन तीनों को बातों को ध्यान में रख के हम अपनी इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटेजी को समझते हैं। चलिए हम समझते हैं कि जो एक से तीन साल के लिए इन्वेस्ट करना चाहते हैं वो कैसे इन्वेस्ट करें। तो अगर आप कम रिस्क ले सकते हैं तो आपको Debt mutual fund में इन्वेस्ट करना चाहिए, क्योंकि एक से तीन साल बहुत कम पीरियड होता है और अगर आप Equity mutual fund में इन्वेस्ट करते हैं तो रिस्क बहुत बढ़ जाता है। अब आप Debt Mutual Fund में इन्वेस्ट करेंगे तो किस टाइप के Debt Mutual Fund में आपको इन्वेस्ट करना चाहिए? तो आपको वैसे Debt Mutual Fund में इन्वेस्ट करना चाहिए जहां जो इन्वेस्ट कर रहे हैं वो Mutual Funds वो मीडियम ड्यूरेशन फंड्स या medium to long duration funds में इन्वेस्ट कर रहे हैं। अगर आप उससे कम ड्यूरेशन फंड वाले में इन्वेस्ट करेंगे तो आपको रिटर्न अच्छा नहीं मिलेगा और अगर उससे ज़्यादा वाले में करेंगे तो आपको इंटरेस्ट रिस्क और क्रेडिट रिस्क बढ़ जाएगा। यहाँ आप सात से नौ परसेंट का एक्सपेक्ट रिटर्न कर सकते हैं। अगर आपको इसके बारे में डिटेल में जानना है तो आप मेरा ये वीडियो देख सकते हैं। अब हम वैसे लोगों की बात करेंगे जो थोड़ा ज़्यादा रिस्क ले सकते हैं। तो आप अगर एक से तीन साल के लिए इन्वेस्ट करते हैं और आपके पास कुछ Lumpsum अमाउंट है तो आपको भी Debt Mutual Fund में इन्वेस्ट करना चाहिए पहले तो, और फिर आप सिस्टमेटिक ट्रांसफ़र प्लान कर सकते हैं, एस टी पी करके आप उसे Equity Mutual Fund में मंथली बेसिस में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। इससे आपको एक अच्छा रिटर्न मिलेगा और सेफ रिटर्न मिलेगा। तो वहीं अगर आपके पास कोई मंथली इनकम आ रही है तो आप Large Cap फंड में SIP कर सकते हैं। अब वैसे लोग जो तीन से पाँच साल के लिए इन्वेस्ट करना चाहते हैं और अगर आपका Risk appetite कम है, कम रिस्क आप ले सकते हैं, तो आपको SIP करनी चाहिए Large Cap फंड्स में। और अगर आपके पास Lumpsum पैसे हैं तो आप उसे Debt Mutual Fund में डाल देंगे और फिर एसटीपी के थ्रू उसे मंथली बेसिस में Equity Mutual Fund में शिफ्ट करते रहेंगे। इससे एक अच्छा और सेफ रिटर्न आप जनरेट कर सकते हैं। तो आपने देखा कैसे सेम स्ट्रेटेजी अगर हम एक से तीन साल में देखें तो वो थोड़ा रिस्क को बढ़ा देती है और अगर तीन से पाँच साल में देखें तो रिस्क को कम कर देती है। तो जैसे ही आपका टाइम पीरियड बढ़ता है तो आपका लॉस होने का या कम रिटर्न होने का जो प्रोबेबिलिटी है वो कम होते रहता है। अब वैसे लोग जो थोड़ा ज़्यादा रिस्क ले सकते हैं और तीन से पाँच साल के लिए इन्वेस्ट करना चाहते हैं उनको भी SIP करनी चाहिए, बट Large Cap में 90% इन्वेस्टमेंट और Mid Cap फंड्स में आप 10% इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। और आप Lumpsum में इन्वेस्ट कर सकते हैं साथ ही साथ जब मार्केट थोड़ा करेक्ट हो, लाइक वन टू थ्री परसेंट की जब मार्केट में करेक्शन आए तो आप Lumpsum भी इन्वेस्ट कर सकते हैं। और आप अगर पाँच से सात साल के लिए इन्वेस्ट करना चाहते हैं और आप कम रिस्क ले सकते हैं तो आपको SIP करनी चाहिए, बट रेशियो डिफरेंट रहेगा। Large Cap में आपको सेवेंटी परसेंट इन्वेस्ट करना चाहिए और Mid Cap में थर्टी परसेंट। और आप Lumpsum भी इन्वेस्ट कर सकते हैं मार्केट करेक्शन के टाइम पे जब one two three percent market correction होता हो तो। वहीं अगर आप ज़्यादा रिस्क ले सकते हैं और आप पाँच से सात साल के लिए इन्वेस्ट कर रहे हैं तो आपको SIP करनी चाहिए, बट यहाँ भी रेशियो डिफरेंट होगा। यहाँ पे आपको Large Cap में फिफ्टी परसेंट इन्वेस्ट करना चाहिए, Mid Cap में आपको थर्टी परसेंट इन्वेस्ट करना चाहिए और Small Cap में ट्वेंटी परसेंट। और आप Lumpsum भी कर सकते हैं मार्केट करेक्शन के टाइम पे। वहीं आप अगर सात साल से ज़्यादा के लिए इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो चाहे आपका रिस्क लो हो या हाई हो, आप SIP कर सकते हैं। इसमें रेशियो रहेगा, Large Cap में आप फोर्टी परसेंट इन्वेस्ट करेंगे, Mid cap में 30 परसेंट और Small Cap में 30 परसेंट और आप Lumpsum भी कर सकते हैं मार्केट करेक्शन के टाइम पे। सो आप देख रहे होंगे कैसे Time Horizon चेंज होने से और आपके Risk appetite के चेंज होने से कैसे इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटेजी चेंज हो जाती है। और अगर मैं जो आपको इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटेजी बता रहा हूँ, आप अगर उस पर स्टिक रहते हैं तो मैं आपको बता रहा हूँ कि आप एक अच्छा रिटर्न जनरेट कर पाएंगे और वो भी कम Risk के साथ। और आपको ये स्ट्रेटेजी कंटिन्यूसली फॉलो करनी पड़ेगी। और एक यहाँ ध्यान देने की बात है कि जो मैं आपको Large Cap, Mid Cap और Small Cap के रेशियो बता रहा हूँ, वो ऐसा नहीं है कि आप Mid Cap फंड में इन्वेस्ट करेंगे तो सब वो Mid Cap में ही जाता है। वो अलग अलग कैटेगरी में इन्वेस्ट करते हैं, तो उस कैटेगरी का जो टोटल है वो मेरे रेशियो से मैच होना चाहिए। आप अपने स्क्रीन पे देख सकते हैं कि अगर आप एक Mid Cap फंड में एक लाख रुपए इन्वेस्ट करते हैं तो 65% पैसा ही Mid Cap में जाता है, 20% Large Cap में जाता है और 10% पैसा Small Cap में भी जाता है। ये एक अप्रोक्सीमेट परसेंटेज है, ये थोड़ा ऊपर नीचे हो सकता है। वहीं आप अगर एक Small Cap फंड में इन्वेस्ट करते हैं तो आपका 50% पैसा Mid Cap फंड में जाता है और 50% ही पैसा Small Cap फंड में जाता है। सो मैंने इस वीडियो में आपको ये बताने की कोशिश की है कि अलग-अलग लोग अगर अलग-अलग टाइम पीरियड के लिए इन्वेस्ट करें और उनका Risk appetite भी अलग-अलग हो तो वो कैसे इन्वेस्ट करें ताकि कम Risk में उन्हें ज़्यादा रिटर्न मिल सके। तो अगर आपको ये वीडियो नॉलेजेबल लगा हो, यूज़फुल लगा हो, तो do like, share and subscribe to the channel and don't forget to press the bell icon. Thank you.